दोस्तों अगर इस तरीके की लॉस रिकवरी करना चाहते हैं बैक टू बैक तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसमें 9 बजे ही बता दिया जाएगा कि कल आपको कॉल साइड जाना है कि पुट साइड जाना है। सुबह 9 बजे जाके ज्वाइन करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्री चैनल है। तो आपको कल ये तो कंफर्म हो रहा होगा कि कल हम पॉजिटिव ओपन होने वाले हैं, but we have to be cautious also, क्योंकि आपको पता है कि चूंकि यहाँ पे मार्केट टोटली ओवरसोल्ड है, टोटली ओवरसोल्ड है, तो एक शॉर्ट कवरिंग तो बननी है, ये कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन वो कहां तक बनेगी ये अभी डिसाइडेड नहीं है। तो आपको शॉर्ट कवरिंग पे ही ट्रेड कर लेना है, यानी पहले 20 मिनट्स में ट्रेड कर लेना है, then decide करना है मार्केट की पावर को, स्ट्रेंथ को, क्योंकि डॉलर अभी भी शांत नहीं हुआ है। डॉलर 104 के ऊपर है। अगर ये 104 के नीचे सडन देखेगा एक डाउनफॉल मार देता है कल ओपन होते ही, तब आप समझ लीजिएगा कि वो जो रनिंग मोमेंटम है, जो शॉर्ट कवरिंग मोमेंटम है, वो सस्टेन कर सकता है। तो डॉलर पे निगाह बना के रखनी है, लेकिन कल पॉजिटिव ओपन होंगे। इसके कई तरीके के सर्कमस्टांसेस मैं आपको बता रहा हूं। पहला देखिएगा सर्कमस्टांसेस ये है कि हम लोग पेन में थे, आरबीआई के मिनट्स जो आएंगे, मिनट्स में जो चीज़ निकली उसका इंपैक्ट आपको देखने को मिल गया, नर्वसनेस थी और वो चीज़ खत्म हो गई, पुरानी हो गई। फिर हम लोग बोला था जैक्सन होल सिंपोजियम में से कुछ निकल के आएगा तो बहुत ज़्यादा पेन होगा, पेन ऑलरेडी पहले हो चुका था, फैक्टर इन। और फिर रात तक क्या हुआ, डो जोन्स ने रिबाउंड कर दिया। फिर अगर आप देखेंगे नैस्डैक ने भी रिबाउंड कर दिया, तो निफ्टी IT भी कल मोमेंटम में रहेगा। तो आपको पता है ये दोनों जहां प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अगर वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो इसका पहला देखिएगा इंपैक्ट हमें पहले 15 मिनट में देखने को मिलेगा। पहले 15 मिनट में मार्केट पॉजिटिव रहने की उम्मीद है। तो ये जो पहला इंपैक्ट होगा वो डो जोन्स से आएगा, चूंकि डो जोन्स पॉजिटिव क्लोज हुआ है, और नैस्डैक से आएगा चूंकि वो भी पॉजिटिव क्लोज हुआ है, चूंकि ये दो बड़े आउटकम आने थे जो कि आ चुके हैं। अब आगे बढ़ते हुए देखिएगा, आपको पता है रिलायंस इंडस्ट्री नहीं चल रहा था। रिलायंस इंडस्ट्री ना चलने के कारण क्या था कि क्रूड लगातार गिरा था। तो लास्ट पर्टिकुलर देखिएगा वीक में जो क्लोजिंग हुई है वो हुई है 1.27% की, जो रिलायंस के लिए काफी मायने रखती है। फिर ब्रेंट ऑयल में तो 1.82% की हुई है, नेचुरल गैस में 1.3% की हुई है। तो आप देख सकते हैं कि कमोडिटी बाजार काफी पॉजिटिव क्लोज हुआ है आफ्टर this update, चाहे जैक्सन होल की हो और चाहे वो आरबीआई मिनट्स की हो। तो रिलायंस जो ओवरसोल्ड कैटेगरी में है, एकदम टोटली ओवरसोल्ड है, तो वो कल पॉजिटिव खुलेगा। रिलायंस पॉजिटिव खुलेगा तो ये सेकंड संकेत है कि आपका बाजार भी पॉजिटिव खुलेगा, निफ्टी भी पॉजिटिव खुलेगा।
तो ये सेकंड मैंने आपको बता दिया अपडेट। थर्ड मैं आपको बताता हूं कि कल हमारी करेंसी में काफ़ी अच्छा एप्रिसिएशन हुआ है। मतलब जो 83.5 पे पहुंच चुकी थी, 4 पे पहुंच चुकी थी, वहां से एक रुपया टोटली एक रुपया हमारा देखिएगा आईएनआर सुधरा है। आप देख सकते हो 82.5 पे देखने को मिल रहा है, जबकि डॉलर कितने पे है, 104 के ऊपर। और पिछली बार जब डॉलर 103 के ऊपर गया था तभी हम लोग 83.2, 83.3 पे पहुंच गए थे। तो ऐसी सिचुएशन में भी रुपया अगर अपने आप को डिफेंड करे ले रहा है, ये बड़ी बात है। तो ये कल इंपैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि फ्राइडे की क्लोजिंग तक रुपया हमारा काफी सुधर के बंद हुआ है, जो कि एक अच्छा संकेत है बैंकों के लिए। तो ये भी एक सिग्नल है कि पॉजिटिव खुलेंगे। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे बॉन्ड मार्केट में थोड़ा रेडनेस देखने को मिली, जो कि पॉजिटिव देखने को मिल रही थी। तो चाहे इंडिया का 2 ईयर बॉन्ड यील्ड हो, चाहे वो देखिएगा अमेरिका के नोट्स हो या फिर यूके के गिल्ट हो, बॉन्ड हो, तो ये सारे क्या हुए, निगेटिव क्लोज हुए हैं। तो ये बॉन्ड मार्केट में जो थोड़ी सी नरमी, थोड़ी सी सुस्ती आई है, वो भी एक इंडिकेशन दे रही है कि कल हम GAP UP खुलेंगे। तो अब हम पूरी तरीके से देखेंगे, यहाँ पे ये गैप देखिएगा बना है और उसके बाद काफ़ी बड़ा डाउनफॉल आया। तो कल के लिए जो पहला सपोर्ट होगा वो होगा उन्नीस दो सौ का। उन्नीस दो सौ पे मार्केट मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, इससे अच्छी बात ही नहीं हो सकती। लेकिन उन्नीस दो सौ ही आपका सपोर्ट है, यही आपका स्टॉप लॉस है। कल का पहला टारगेट होगा ऊपर की तरफ, पहला होगा उन्नीस तीन सौ बीस का। कितना होगा, उन्नीस तीन सौ बीस का पहला टारगेट होगा। ये ब्रेक होता है तो दूसरा होगा उन्नीस तीन सौ पैंसठ का। कितना, उन्नीस तीन सौ पैंसठ के ऊपर सस्टेन करने के बाद आगे का डायरेक्शन पता चलेगा। तो कल के देखिएगा शॉर्ट कवरिंग में पहला टारगेट आपको रखना उन्नीस तीन सौ बीस का और दूसरा रखना है उन्नीस तीन सौ पैंसठ का। तो ये आपके पहले लेवल होंगे। आपको कल शॉर्ट कवरिंग के लिए जाना है, पुट साइड के लिए नहीं जाना है। पहले अगर 20 मिनट में अगर आप ट्रेड कर रहे हो। निफ्टी बैंक की बात करेंगे तो निफ्टी बैंक में देखिएगा आपका ये आपका रहेगा four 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 zero six five आप कह सकते हो। ये काफी अच्छा सपोर्ट है, यहां से मार्केट कई बार पलट चुका है। तो ये सपोर्ट रहेगा आपका ऊपर की तरफ, पहला टारगेट ही रहेगा यहाँ पे चवालीस चार सौ चालीस का। कितना, फोर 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 जीरो। देखिएगा ये आपका पहला रहेगा टारगेट। और इसके ऊपर अगर मार्केट बढ़ता है तो फोर फोर फाइव सिक्स जीरो के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। तो निफ्टी बैंक के लिए आप इन पर्टिकुलर लेवल पे फोकस करेंगे ताकि आप अच्छी तरीके से वे ऑफ डायरेक्शन मार्केट का समझ सके। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.